पहले तो इनको सबको सस्पेंड करना चाहिए, नौकरियों से हटाना चाहिए ईडी के सब लोगों को।
Kejriwal जी क्या जमानत से बाहर निकलने के रास्ते इस बीच मिल सकते हैं क्या?
और बहुत बार तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने भी कहा ये बंद करो ड्रामा। कोई हाई कोर्ट का जज कहीं जाता है या सुप्रीम कोर्ट का जज जाता है तो ऐसे लोगों को तुरंत हटाना चाहिए। और ऐसे लोगों के ईडी वीडी जितने भी ये लोग हैं जो काम कर रहे हैं इस केस में खास तौर पे, जब अब तक तुम जांच नहीं कर पाई, आगे क्या गद्दी जांच क्या करोगे, क्या खाक जांच? हाई के चीफ जस्टिस ने तो चलो अच्छा है, उन्होंने कहा भाई जमानत दो, क्यों नहीं दे रहे, मगर नरेंद्र Modi का इंटरेस्ट है, उसके साथ उसका एग्जीक्यूट करने वाला amit shah है, उसका।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Forum4, मैं हूं प्रभात। इस वक्त मैं कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में हूं। हम बात करने वाले हैं बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे पर। जिस तरीके से आपने देखा कि अरविंद Kejriwal को जमानत मिल जाती है राउज एवेन्यू कोर्ट से, लेकिन उसके बाद स्टे लग जाता है। आखिर क्या पूरी प्रक्रिया है, कैसे क्या जमानत पर Kejriwal बाहर आ सकेंगे, या क्या सवाल उठ रहे हैं जो न्याय प्रणाली हैं, उन्हीं सब बिंदुओं पर बात करेंगे। हमारे साथ हैं वरिष्ठ एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट के बलराज सिंह मलिक जी। सर, कैसे देखते हैं इस पूरी प्रक्रिया को, जिस तरीके से Kejriwal को खबर आई कि जमानत मिल गई है, उसके बाद हाई कोर्ट से स्टे लग जाता है?
बस मैं तो इसको देखता हूँ ये बदले की भावना, पॉलिटिकल वेंडेटा, या किसी आदमी को उस आदमी को बाहर नहीं आने देना जो सत्ता को चैलेंज करता है, सत्ता के खिलाफ खुल के बोलता है, या जो शीर्ष पद पे है देश के नरेंद्र Modi, उनके खिलाफ जो खुल के बोलता है या बोलने की हिम्मत करता है, उस आदमी को किसी न किसी तरह नीचा दिखाना, उसको पकड़े रखना, उसको बाहर नहीं आने देना, ये इसमें और कोई इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। अगर बात ये भ्रष्टाचार की वो करते, जिस तरह से वो भ्रष्टाचार है, पैसा ले, लेन देन हुआ है, ये कौन सा है? अगर इस देश की जांच की जाए तो सत्ता पक्ष में जितने लोग बैठे हुए हैं और जहाँ जहाँ बड़े टेंडर हुए हैं या बड़े बड़े काम हुए हैं जितने भी, एक भी ऐसा नहीं बचेगा जिसमें सत्ता की दलाली ना हुई हो। जांच हो जाए इस देश में। ये मैं ये नहीं कहता ये लोग दूध के दूल्हे हैं, मैं कहता हूँ अगर चोरों का भी पैमाना तय हो तो सत्ता में जो बैठे हुए लोग वो बड़े चोर साबित होंगे, ये लोग छोटे चोर साबित होंगे।
लेकिन ईडी जिस तरीके से विरोध कर रही है, कह रही है कि हमने 45 करोड़ रुपए का पता लगा लिया 100 करोड़ में से, और वहां पर राउज एवेन्यू कोर्ट से जो जमानत दी गई उसमें पूरी बात सुनी नहीं गई।
ये ब, ये बकवास करे, वो दो दो दिन सुनाते हैं, हाई सुप्रीम कोर्ट में भी इस तरह टाइम वेस्ट करते हैं और जजेस भी उनकी बहुत सारी बकवास को वैसे सुनते रहते हैं। जमानत के मामलों में इतनी लंबी सुनने की कोई ज़रूरत नहीं है, मोटी मोटी दो चार बातें होती हैं, क्या हुआ है, क्या रिकवर किया है, क्या रिकवर करना है, क्यों इनकी कस्टडी ज़रूरी है, क्यों इनको जमानत पे नहीं छोड़ा जाए, उसका उत्तर दो, जवाब दो। तो इसमें दो दो दिन नहीं लगते। ये सब वेस्टेज ऑफ टाइम है, ये ड्रामा है। और जजों को इतनी लंबी बातें सुनना मैं मुझे नहीं समझ में आया कैसे सुनते हैं। जो प्राइवेट लिटिगेंट्स होते देश में, किसी की भी जमानत एक दिन दो दिन सुनवाई नहीं होती, आज तक हुई नहीं इस देश में। जो आम जनता है, आम जन के लोगों की तो एप्लीकेशन एक मिनट में, दो मिनट, पाँच मिनट में सुन के फेंक दी जाती है इस देश में, और यहाँ पे इतनी लंबी सुनवाई हो रही है। किसी को कोई जमानत देने के लिए भी जज को दो दो घंटे किसी की बकवास सुननी पड़ रही है। ईडी के वकीलों की। इतना बड़ा सुनने का मामला ही नहीं, सीधा स्पष्ट मामला है इसमें। बोलिए, आपने इस आदमी को जेल में रख के क्या चाहिए, क्या और इससे पूछताछ करनी है, क्या रिकवरी करनी है, बताइए। इतने दिन से आप जेल में इनको रखे हुए हैं, क्या किया आप आज तक, उसका वो स्टोरी पूरी पूछनी चाहिए। अगर वो जवाब नहीं दे पा रहे हैं तो शंका के आधार पर अगर तुम गिरफ्तार कर सकते हो लोगों को, इस तरह की तुम्हारी बेवकूफ़ियों के आधार पर जमानत क्यों नहीं दी जा सकती? और लोगों का फंडामेंटल राइट सुप्रीम है, भाग के थोड़ा जा रहा है अरविंद Kejriwal, भाग के थोड़ा चला जाएगा देश से। अरविंद Kejriwal ट्रायल फेस करनी पड़ेगी और करेगा तो दोष होगा तो जेल में चला जाएगा, क्या दिक्कत है? मगर अभी उसकी जमानत पे इतना हो हल्ला करना और ऑर्डर बिना ऑर्डर के जाके हाई कोर्ट में जाना, और हाई कोर्ट ने भी इस तरह की तीव्रता दिखाई। इस देश के आम लोगों के लिए तो ये हाई कोर्ट इतनी तीव्रता नहीं दिखाती, और उसको जाके रोकना लगाना कि फिर हम सुनेंगे, फिर हम दो दिन और उस डॉक्यूमेंट देखेंगे जब हम कोई ऑर्डर करेंगे। Yes, this is not good for a democratic country. और हमारे देश के जो लोगों के मौलिक अधिकार हैं, आज़ादी का जो अधिकार है, डिग्निटी का जो अधिकार है, उसको आप इस तरह से जलील नहीं कर सकते। कोई भी आदमी जिसने अपराध किया वो सज़ा मिलेगी, मगर वो ट्रायल में, जेल में इस तरह रख के नहीं, प्रताड़ित करके नहीं। ये देश लोगों को, अपराधियों को छोड़ने के हक में नहीं है, ये देश अपराधियों को सुधारने के हक में है। ये देश, इस देश का कानून अपराधियों को जलील करने के हक में नहीं है। इस देश का एक भी नागरिक जलील नहीं किया जा सकता, और ना ही इस देश का संविधान और कानून इजाज़त देते, और ना ही इस देश के जो नियम हैं। इस देश में जेलों का नाम भी सुधार गृह है। क्यों है सुधार गृह? क्योंकि दुनिया को पता है कि कोई भी आदमी जब अपराध करता है, या तो वो शोषण होता है उसका, या उसके साथ किसी ने अपराध किया होता है, उसको न्याय नहीं मिलता, तब इस तरह के अपराध करता है। तो अपराध जिसके साथ भी होता है उसके लिए परिवार जिम्मेवार होता है, घर के लोग जिम्मेवार हो सकते हैं, समाज हो सकता है, देश हो सकता है, कानून हो सकता है। तो हमें ये देखना है हमारे लोग अपराध में शामिल क्यों होते हैं, और अपराध में शामिल ना हो तो क्या किया जाए। ऐसी व्यवस्था शिक्षा की हो, ऐसी व्यवस्था कानून की हो, ऐसी व्यवस्था कानूनी व्यवस्था ये हमारे जुडिशियल सिस्टम की हो। और जेलों में भी सुधार गृह इसलिए रखा कि वहाँ उन लोगों को समझाया जाएगा, और जो लोग वहाँ सुधर जाता है उसकी सज़ा भी कम कर दी जाती है, और सज़ा पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी जैसे, दो अक्टूबर जैसे दिनों पे माफ़ी भी की जाती है जो लोग अपने आप में व्यवहार में सुधार दिखाते हैं। तो हमारा देश लोगों को आँख के बदले में आँख, अपराध के बद, अपराध को अपराध से मिटाने का कानून नहीं है, ना ही पूरी धरती पे आजकल बहुत थोड़ी जगह बची होंगी जहाँ इस तरह का कानून है, वरना पूरी दुनिया को ये पता है कि हर आदमी गलती करके भी पछताता है, इसलिए हमें उसको मौका देना चाहिए, सुधरने का मौका देना चाहिए। उसके बावजूद भी उसने जो गलती की है उसकी सज़ा ट्रायल में मिले। ट्रायल में क्या है, सारा दूध का दूध पानी का पानी होता है, और सज़ा देते वक्त भी बहस होती है कि भाई इसने पहले कभी ऐसा अपराध नहीं किया, इसने अपराध किस मजबूरी में किया, ये सारी बातें होती है जब लोगों को सज़ा दी जा सकती है।
लेकिन
वैसे नहीं जो इस तरह जो तमाशा चल रहा है, और अभी नए कानून भी जो आ गए वो कानून इनसे भी खतरनाक हैं। ये सारे कानून इस देश के लोगों को परमानेंट इमरजेंसी की तरह जानवरों की तरह डील करने वाले कानून हैं। इन कानूनों को हम सबको खड़ा होकर विरोध करना पड़ेगा, इनको धराशायी करना पड़ेगा, पुनः पुराने कानूनों को ही रखना पड़ेगा। सुधार करना तो उन्हीं कानून में रखा जाए और नाम भी बदलना है तो इंग्लिश का नाम भी रहे, साथ में हिंदी का भी नाम रख लो, तुम्हें हिंदी से प्यार है तो। मगर ये खाली हिंदी में नाम रखना वो भी अपराध है, साउथ इंडिया के लोगों के लिए अपराध है। वो उस भाषा को जानते नहीं, उस भाषा में नाम याद रखना उनके लिए बड़ा मुश्किल है। ये थोपने वाली बात है, ये गैरकानूनी है और ये असंवैधानिक है।
अभी जो आ, कानून की स्थिति है, जैसे हाई कोर्ट गए हैं, हाई कोर्ट में कहा जा रहा है सुनवाई तक जो है ये स्टे लगा रहेगा, जमानत पे बाहर नहीं आएंगे।
हाँ हाँ।
तो Kejriwal जी क्या जमानत से बाहर निकलने के रास्ते इस बीच मिल सकते हैं? क्या आप देखते हैं कैसे क्या प्रोसीजर होगा आगे का?
नहीं नहीं, जब कोर्ट ने कह दिया भाई जब तक हम सुनवाई नहीं कर लेंगे, जब तक स्टे रहेगा तो बाहर नहीं आ सकते अब।
लेकिन हाई कोर्ट से मिल सकता है रिलीफ या हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट से?
हाँ हाँ, हाई कोर्ट को देना ही चाहिए।
हम्म
अरे जमानत का मामला बनता है ये।
हम्म
अब इसमें कुछ नहीं ज़्यादा ड्रामेबाजी, इतने दिन हो चुके हैं, सारी एजेंसी इनके पास है, एक साल से ऊपर हो गया इनका डिप्टी सीएम अंदर है, ये कितने दिनों से अंदर हैं और क्या ढूंढना है क्या नहीं ढूंढना है, वो सारे ये ड्रामेबाजी लंबा खींच रहे, जांच करें, ये करेंगे वो करेंगे।
हम्म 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 हम्म
अगर ऐसी जांच चल रही है इस देश में, पहले तो इनको सबको सस्पेंड करना चाहिए, नौकरियों से हटाना चाहिए ईडी के सब लोगों को और इन सरकारी वकीलों को, जिसमें सॉलिसिटर भी है, इनके अटॉर्नी वटॉर्नी पूरी टीम ये बदल देनी चाहिए। मूर्खों की टीम इकट्ठी हो रही है, इसका मतलब तुम्हें जांच भी नहीं करनी आती, तुम्हें पता भी नहीं, इतने संसाधन हैं तुम्हारे पास और इतने दिन तुम लगा रहे हो जांच करने में, तो क्या होगा? इससे शंका होती है कि इस देश की जांच एजेंसियां बेकार हैं, इस देश के सरकारी वकील बेकार हैं, लोगों के साथ अन्याय होने देना चाहते हैं और कोर्ट में भी जाके संवैधानिक कोर्टों के सामने भी ओपनली झूठ बोलते हैं, गुमराह करते हैं और देश के लोगों के फंडामेंटल राइट के खिलाफ बोलते हैं। ऐसे लोगों को तुरंत हटाना चाहिए और ऐसे लोगों के ईडी वीडी जितने भी ये लोग हैं जो काम कर रहे हैं इस केस में ख़ास तौर पे, जब अब तक तुम जांच नहीं कर पाई, आगे क्या गधी जांच क्या करोगे, क्या खाक जांच करोगे? तो इनको जमानत ना देना, इनको जमानत ना देना, इनको जमानत देना पूरी वकील बिरादरी में रोष है।
जस्टिस न्याय बिंदु जो है, हम्म
और ये हिम्मत की न्याय बिंदु ने, न्याय भी कैसा है उस लेडी जज का, बहुत अच्छी हिम्मत उसने की है।
हम्म
उसने दिखाया है कि जुडिशरी में अभी भी कहीं ना कहीं लो है, कहीं ना कहीं दीपक है, कोई आशा का किरण है, वरना हमारी डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी जो इन लोगों ने एक तरह से नपुंसक बना दी। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के प्रेशर में हाई चीफ जस्टिस ने तो चलो अच्छा है, उन्होंने कहा भाई जमानत दो, क्यों नहीं दे रहे, मगर हाई कोर्ट जब एक्टिव नहीं है, हाई कोर्ट में इस तरह स्टे हो रहे हैं, कौन जज फिर फ्यूचर में जमानत देने की हिम्मत कर पाएगा?
हम्म हम्म
इनको नौकरी करनी है, इनकी जांच पड़ताल हाई कोर्ट का जज करता है, हर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का एक हाई कोर्ट का जज होता है, उसका एक इंचार्ज, वो सबको उसमें रखता है।
हम्म
वहाँ जी हजूरी करनी पड़ती है इन बेचारे जजों को, डिस्ट्रिक्ट कोर्टों के जजों को। और बहुत बार तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने भी कहा ये बंद करो ड्रामा, कोई हाई कोर्ट का जज कहीं जाता है या सुप्रीम कोर्ट का जज जाता है तो ट्रेनों में, जहाज हवाई अड्डे पे गुलदस्ते लेके खड़े रहते हैं हाई कोर्ट के जज या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जज। ये ड्रामेबाजी इस देश में बंद हो, इस देश का एक तरह से राजनीतिकरण हो रहा है हमारी न्यायिक व्यवस्था का।
हम्म लोअर कोर्ट से ये उम्मीद नहीं थी Kejriwal को भी कि जमानत मिल जाएगा। जमानत वो जब जस्टिस न्याय बिंदु ने दिया तो उस पर टिप्पणी भी की कि जो प्राकृतिक न्याय सिद्धांत हैं उनके उनके अन, अनुपालन किया जाना चाहिए, मतलब पालन किया जाना चाहिए और इसके विरोध में सिद्धांतों के नहीं जाना चाहिए और साथ ही निष्पक्ष होकर के ईडी को जांच करनी चाहिए।
बिल्कुल।
लेकिन इन टिप्पणियों का अब क्या असर पड़ेगा? जो पहले ये होता था कि सुप्रीम कोर्ट तक ही जाना पड़ता था जमानत के लिए, अब राउज एवेन्यू कोर्ट या लोअर कोर्ट ने इस तरीके की टिप्पणी की है।
करनी ही चाहिए। और पावर ही डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की सबसे पहले जमानत देने की, और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ही समाज के ज़्यादा नज़दीक है और रोज़ देखती है, उनको सब पता होता है, तो उनको कम से कम जमानत के मामलों में इस तरह नहीं करना चाहिए। उसके जमानत देने से इसमें क्या कोई रोड़ा थोड़ा अटकेगा। जमानत में कंडीशन होती है, भाई आप फिर भी ज़रूरत हो तो आप भागीदारी करेंगे, योगदान करेंगे, जांच में सहयोग करेंगे, इधर उधर नहीं जाएंगे, एविडेंस को नहीं मिटाएंगे, देश छोड़ के नहीं भागेंगे। इस तरह की कंडीशन आम होती हैं, ये इसमें भी होनी चाहिए और उनको जमानत मिलनी चाहिए। पिछली बार भी जो सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिली थी इलेक्शन के वक्त, मैं उसमें भी एक चीज़ को, और सारे वकील इस बात के विरोधी थे, भाई उन पर बैन क्यों लगाया कि आप सीएम ऑफिस नहीं जा सकते? क्यों नहीं जा सकते भाई? सीएम को उनको किसी ने हटा रखा है क्या? वो अपना काम नहीं करेंगे क्या? हाँ, उनको ये होना था इस मामले से रिलेटेड आप कोई काम नहीं करेंगे, उल्टा वो करते तो पकड़े जाते। उनको सीएम ऑफिस में नहीं जाने देना, ये भी एक तरह से जुडिशियल तानाशाही थी, इसको हम कहेंगे जुडिशियल तानाशाही।
अब अंतिम सवाल ये है कि अ- अगर अरविंद Kejriwal को इस पे जमानत मिल जाती है तो क्या ये पूरे केस पर क्या असर पड़ेगा और पूरे जो देश में एक प्रक्रिया चल रही थी ईडी और तमाम जा- जांच एजेंसियों पर सवाल उठ रहे थे, उसका कितना असर होगा?
देखो, इस बात का मुझे नहीं पता क्या असर पड़ेगा। मेरा तो being एडवोकेट, being a constitutional man, भाई संविधान के पक्ष में, हमारे देश का संविधान के हिसाब से किसी के साथ भी इस तरह की वो ना हो, लोगों को जमानत मिलनी चाहिए। उसने अपराध किया तो तब भी कोई दिक्कत नहीं है, ट्रायल में उसको सज़ा दे अगर ट्रायल सही है तो। मगर जमानत इन्वेस्टिगेशन के नाम पे इस देश के लोगों को गिरफ्तार रखना, लंबे समय तक जेल में रखना, और ख़ासतौर पर पॉलिटिकल वेंडेटा के लिए, या कोई अफसर या कोई नेता किसी आदमी से खुंदक रखता है और उसको अपने नीचे मिसयूज़ करता है सरकारी मशीनरी का, इससे बड़ी, इससे बड़ा टेररिज्म कुछ नहीं हो सकता, इससे बड़ा देशद्रोह कुछ नहीं हो सकता। इसलिए जमानत मिलने से उस पर कोई ज़्यादा असर नहीं पड़ेगा, वो तो कोर्ट में केस चलेगा और कोर्ट में केस होगा, इनकी गलती होगी तो सज़ा मिल जाएगी, नहीं होगी तो छूट जाएंगे। मगर इस वक्त उनको जमानत का ही विरोध करना, इसका मतलब क्या है? विरोध के पीछे किसका हाथ है? इसका मतलब कौन इंटरेस्टेड है ज़्यादा? ईडी से भी ज़्यादा इंटरेस्टेड मुझे तो कोई और लोग लगाए दिखाई दे रहे हैं। पूरा देश इस बात को समझ रहा कि ईडी से भी ज़्यादा इंटरेस्ट किसी और का है। सीधा स्पष्ट है कि सरकार का है, इसमें सरकार में बैठे हुए लोगों का है। लोग बार बार चिल्ला रहे पूरे सुप्रीम कोर्ट के वकील, इसमें इंटरेस्ट दो ही आदमियों का है, मेन आदमी का है, नरेंद्र Modi का इंटरेस्ट है, उसके साथ उसका एग्जीक्यूट करने वाला amit shah है, उसका इंटरेस्ट है। amit shah गृह मंत्रालय क्यों उसको बार बार दिया जाता है? अब कोलिशन की गवर्नमेंट में क्यों गृह मंत्रालय दिया? भाई सारी बदमाशी किसी को करानी हो, सीएम को, पीएम को, और गृह मंत्री मंत्रालय के अंडर तो कराएगा। किसी को डराने का, किसी को गिरफ्तार कराने का, किसी की जांच में एजेंसी प्रोसिक्यूशन वाले जो लोग होते हैं नीचे, जो जमानत का विरोध करते हैं, सब लोग उनके अंडर में आते हैं। इस तरह से ये सारा का सारा खेल देश में लोकतंत्र में पॉसिबल नहीं है, इसलिए देश में लोकतंत्र की हत्या हो रही है, लोकतंत्र नहीं चल रहा, देश में तानाशाही चल रही है। हर देश के नागरिक को तानाशाही के खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए, वो कहीं भी हो। तानाशाही घर में भी नहीं चलती, तानाशाही समाज में नहीं चलती, तानाशाही स्टेट और देश में नहीं चल सकती। देश के ऊपर से चालू तानाशाही नीचे तक इफेक्ट डालती है, नीचे तक का एक छोटा से छोटा कर्मचारी भी तानाशाह हो जाता है और देश के अपने ही, देश की जनता जो मालिक है उनके अपने नौकर हैं या अपने जो सहयोगी हैं जो सरकार के रूप में बैठे हैं, कर्मचारी के रूप में बैठे हैं, वो सब बागी हो जाते हैं। इसलिए देश के लोगों को इसका विरोध करना चाहिए। इसमें Kejriwal की और एक्स वाई जेड की कोई बात नहीं है।
ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद सर हमसे बात करने के लिए। आप भी अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए कि आखिर अरविंद Kejriwal को जमानत में जो देरी की जा रही है, क्या ये जो सवाल खड़े हो रहे हैं, जो ये हम हमने अभी बात की वकील साहब से, इस पर भी आप पूरी प्रतिक्रिया दीजिए और सवाल भी ज़रूर उठाइए। देखते रहिए Forum4, नमस्कार।
खबरों में बने रहने के लिए Forum4 को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएँ।